आपने ये तो सुनाई होगा कि पूत के पाउं पालने में ही नजर आ जाते हैं कुछ ऐसा ही हुआ है फरीदाबाद में जहांके नन्हे खिलाडी ने शत्रन जैसे पेचीदा खेल में राज़ेस्तरिय टूर्णामेंट जीता है जिसकी वज़े से विभव को नेशनल चैंपियंशिप में सीधे सीधे एंट्री मिल गई है 22 से 24 माई को गुड़गाओं में हुए हर्याना स्टेट चेस चैंपियंशिप को जीतने का कारणामा किया है फरीदाबाद के नन्हे चेस मास्टर विभव शर्मा ने 20 मीं हर्याना स्टेट चेस चैंपियंशिप के अंडर 17 वर्ग में विभव ने हिस्सा लिया था और उन्होंने 7 में से 6.6 अंख हासिल कर 83 प्रतिभागियों में पहले अस्थान को हासिल किया चैंपियंशिप बनने के साथ ही उनका नेशनल के लिए भी चैन हो गया है नेशनल चेस प्रतिभागिताद अक्टूबर 2015 में होगी विभव फरिदाबाद के पहले ऐसे शत्रंज खिलाडी है जिनकी इंटरनाशनल रैंकिंग है रियान इंटरनाशनल स्कूल के चात विभव के प्रतिभाग को उनके पिता विनर शर्मा ने गेम आसानी से स्वाल्व करने के चलते पहचाना और शत्रंज के कुछ बेसिक बताए इसके बाद विभव ने पीछे मुड़कर कभी नहीं देखा विभव अभी तक 60 से अधिक खिताब अपने नाम कर चुके हैं विभव के मुटाबिक उनका लक्ष नेशनल जेंपर्शिप जीतना है इसके लिए वो कड़ी महनत भी कर रहे हैं विभव का कहना है कि वो पहले भी नेशनल गेम्स में हिस्सा ले चुके हैं लेकिन उन्हें पहले काम्याबी नहीं मिली थी इसमें का करते हैं करीबन 400 बच्चे आयवे थे और मेरी केटेकरी में कम से कम 250 बच्चे थे जिसके अंदर मेरी सबसे हाइस ट्रेटिंग थी इंटरनेशनल और मैंने फर्स टेबल पर खेलके सारे गेम जीते और फर्स प्राइज लिया है ये गेम कब से कब तक चली ये प्रतियोगिता क्या कहते हैं बाइस बाइस से चौबिस मही तक चली थी विभव की मा जिया शर्मा का कहना है कि उसकी इस जीत में विभव की मेहनत के अलावा उसके पूरे परिवार का साथ है इसके पिताजी के सेयोग से और हमारे पूरे परिवार के सेयोग से और साही बाबा की कृपस से या आगे जा रहा है और इसकी अपनी खुद की महनता है ये 10-12 गंटे लगातार ये चेस में देता है और जब ये कोई गेम हार जाता है तो ये उसे एनलेसिस करता है तो सबसे इसका strong point है कि अपनी हार को analysis करता है कि मैं हारा क्यों इसलिए ये next tournament में ये जीच जाता है अब क्या आगे इसकी भावना है इसकी आगे कैसे अब देखना होगा कि इस नन्य शत्रंद खिलाडी का सामना जब राश्च्छ स्तर के खिलाडी उसे होगा तो परिनाम क्या होता है फोकस अर्याना के लिए फर्दाबाद से सुधीर शर्मा के रिपोर्ट